नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि संक्रांति पर, यानी जो आने वाली 15 जनवरी को जो संक्रांति आ रही है, उस संक्रांति पर हम कौन सा दान करें, क्योंकि आपको मालूम है कि संक्रांति पर किया गया दान अक्षय होता है। मतलब जो भी आप दान करते हैं उसका जो फल होता है वो अक्षय होता है, वो कभी ख़त्म नहीं होता, और जो भी आप दान करते हैं उसका जो महत्व है वो हज़ार गुना बढ़ जाता है। अब आप ये कहेंगे कि दान तो कभी भी कर सकते हैं और दान करना तो हमेशा ही अच्छा होता है, फिर संक्रांति के दिन दान करना ज़्यादा अच्छा क्यों, या संक्रांति के दिन किया गया दान अक्षय क्यों होता है, या संक्रांति के दिन किया गया दान का महत्व जो होता है वो हज़ार गुना क्यों होता है। लेकिन आपको इतना ज़रूर पता होना चाहिए कि विशेष समय, विशेष तिथि, विशेष दिन पे किया गया कोई भी दान वो महत्वपूर्ण होता है, उसका फल ज़्यादा मिलता है। इस बात को आप इस तरह भी समझ सकते हैं कि मान लीजिए आप किसी को गिफ्ट देना चाहते हैं और आपने गिफ्ट खरीदा और सामने वाले को दे के आ गए, कभी भी कोई दिन देखा ना कुछ भी और दे के आ गए, तो क्या उस गिफ्ट की अहमियत उतनी रहेगी? क्या सामने वाला व्यक्ति उस गिफ्ट को सदा के लिए याद रख पाएगा? शायद नहीं। लेकिन वही गिफ्ट अगर आप उसके बर्थडे पे दें या उसके किसी विशेष दिन दें तो वो गिफ्ट उसको सदा के लिए याद रहेगा कि यार फलाना गिफ्ट या उस व्यक्ति ने मुझे मेरे बर्थडे पे ये गिफ्ट दिया था। ठीक उसी प्रकार इन दिनों का भी रहता है, इन तिथियों का भी रहता है कि विशेष तिथि, विशेष दिन या विशेष समय पर अगर हम दान करते हैं तो उसका महत्व ज़्यादा होता है। इसीलिए मैंने आपको बोला कि संक्रांति पर आप दान अवश्य करें। अब प्रश्न ये उठता है कि कौन सी चीज़ का दान करें जिससे हमें बहुत लाभ हो या हमें हमारी मनोकामना पूरी हो। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि संक्रांति पर किया गया दान से आप अपने मनवांछित फल की प्राप्ति कर सकते हो। अगर यही दान आप अपनी राशि के अनुसार करें तो इसका विशेष फल मिलता है या इसका महत्व दुगना हो जाएगा अगर आप अपनी राशि के अनुसार करें। तो मैं आपको अब राशि दर राशि बताता हूँ कि कौन सी राशि वाले लोगों को किस प्रकार का या कौन सा दान करना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं हम मेष राशि की। तो मेष राशि वालों को गुड़, मूंगफली और तिल का दान करना चाहिए आज के दिन। आज के दिन मतलब मकर संक्रांति के दिन। दूसरा है वृष राशि। वृष राशि वालों को मूंग दाल, दही और तिल का दान करना चाहिए। इनमें से कुछ भी, ऐसा नहीं कि तीनों का ही आपको दान करना है, इनमें से कोई भी एक चीज़ का आप दान कर सकते हैं। अब बात करते हैं हम मिथुन राशि की। तो मिथुन राशि वाले व्यक्तियों को या जिन जिन लोगों की राशि मिथुन है उन लोगों को चावल, कंवल या मूंग का दान करना चाहिए, वो भी खड़े मूंग का दान। ठीक है, हम बात करते हैं हमारी कर्क राशि की। तो कर्क राशि वालों को सफ़ेद तिल या चांदी का दान करना चाहिए, जो भी आपकी उसमें से बन सके उसका आप दान करिए। यानी जिन लोगों की राशि सिंह है उनको सोने के मोती, तांबा या फिर गेहूं का दान करना चाहिए, खड़े गेहूं का दान करना चाहिए।
बात करते हैं हम कन्या राशि की। तो कन्या, जिन लोगों की राशि कन्या है उन लोगों को खिचड़ी, हरे कपड़े या कंबल का दान करना चाहिए। हम बात करते हैं तुला राशि की। तो तुला राशि वालों को सफ़ेद डायमंड, शक्कर या फिर कंबल का दान करना चाहिए। इनमें से किसी का एक का भी दान कर सकते हैं या सभी का भी दान कर सकते हैं। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। जिन लोगों की राशि वृश्चिक है उन्हें लाल कपड़ा, मूंगा या तिल का दान करना चाहिए। तिल यानी तिल्ली का दान करना चाहिए। जिन लोगों की राशि धनु है उन्हें पीला कपड़ा, खड़ी हल्दी तथा सोने के मोती का दान करना चाहिए। अब इनमें से जो आपको ठीक लगे आप उसका दान कर सकते हो। अब बात करते हैं हम मकर राशि की। जिन लोगों की राशि मकर है उनको काला कंबल, तेल या काले तिल का दान करना चाहिए। अब नाम आता है कुंभ राशि का। तो जिन लोगों की राशि कुंभ है तो उन्हें काला कंबल, काली तिल या काली उड़द का दान करना चाहिए। अब हम बात करते हैं मीन राशि की। जिन लोगों की राशि मीन है उन्हें रेशमी कपड़ा, चने की दाल, चावल या फिर तिल का दान करना चाहिए। ये थे राशियों के अनुसार कौन से दान आप कर सकते हो। और अगर आप राशियों के अनुसार दान करते हो इस वर्ष मकर संक्रांति पर तो आपको इसके बहुत ही अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे और वो भी बहुत जल्दी। वैसे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि दान किसी भी चीज़ का किया जा सकता है, कभी भी किया जा सकता है, लेकिन अगर आप अपनी राशि के अनुसार और विशेष दिन पर इसका दान करते हैं तो इसका महत्व ज़्यादा हो जाता है और इसीलिए लोग इन तिथियों पर या इन त्योहारों पर अक्सर दान करते हैं। तो चलिए, कैसा लगा आपको ये वीडियो और इसमें दी गई जानकारी? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल jyotish mantraa को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए विषय के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा।